हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 5.1 से क्वेश्चन नंबर 10 करेंगे। In the adjoining figure name the following pair of angles. हमें pair of angle find out करने। Obtuse vertically opposite angle. Obtuse क्या होता है? ऑब्ट्यूज होता है ग्रेटर देन 90 लेस देन 180। देखो ऑब्ट्यूज एंगल हमारा होता है ग्रेटर देन 90 डिग्री, जो हमारा क्या होता है ग्रेटर देन 90 होता है और लेस देन 180 होता है, लेस देन 180, उसको हम कहते हैं ऑब्ट्यूज। अब क्या है vertically opposite angle. Vertically opposite का मतलब जैसे हमारा ये है तो इस ये हमारा इसका वर्टिकल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, इसका वर्टिकली ये हो जाएगा, ठीक है। वर्टिकली अपोजिट जैसे अगर वन का हमारा क्या हो टू हो जाएगा, थ्री का हमारा क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा। तो ये हमारे क्या है वर्टिकली अपोजिट एंगल है, वन का टू थ्री का फोर। अब हमें यहाँ देखना वो नाइन्टी से ग्रेटर होना चाहिए पहले तो, वन एट्टी से छोटा होना चाहिए। सबसे पहले हम देखेंगे वर्टिकल अपोजिट एंगल हमारे क्या बन सकते हैं इसमें। देखो अगर हम देखेंगे ए ओ डी, देखो भाई पहले तो ई ओ डी हमारे ये 90 डिग्री का एंगल है, हम हमें तो ग्रेटर देन 90 चाहिए, तो क्या हो जाएगा भाई 90 इसको भी इसमें ऐड कर देंगे ये वाला एंगल, तो क्या हो जाएगा हमारा angle A O D, okay, इसका वर्टिकल अपोजिट ये वाला हो जाएगा बी ओ सी, इसका वर्टिकल अपोजिट क्या हो जाएगा B O C, okay, and B O C आपस में क्या वर्टिकल अपोजिट है वो ग्रेटर देन 90 है, ठीक है। ग्रेटर देन ये 90 डिग्री का ना, तो इसको हमने इसको ऐड किया ए ओ डी तक ले गए, तो ए ओ डी ये पूरा एक एंगल बन गया यहाँ तक, तो ये क्या ग्रेटर देन 90 है और 180 से छोटा है। 180 क्या होता है एक स्ट्रेट लाइन होती है जो यहाँ तक हो रहा है, अगर इसको भी ऐड कर दें तो 180 हो जाएगा, इसको हमने छोड़ रखा है। इसका वर्टिकल अपोजिट बिल्कुल ये आ रहा है, ओके, तो ये हमारा पेयर ऑफ वर्टिकल अपोजिट होगा A O D vertical opposite of B O C, okay. अब कह रहा है एडजेसेंट कंप्लीमेंट्री एंगल, एडजेसेंट में जिस जो हमारा सात सात हो, एडजेसेंट का मतलब सात सात, लेकिन कंप्लीमेंट्री जिनका सम क्या होना चाहिए 90 डिग्री होना चाहिए, ठीक है। कंप्लीमेंट्री क्या होता है sum of two angle is 90 is called complementary angle. अब हमारा कंप्लीमेंट्री एंगल किस किस का बन रहा भाई, एक ये देखो बी ओ ए या ए ओ बी और ए ओ ई, देखो हमारा क्या बन रहा ए ओ बी ये वाला एंगल, ये वाला, ये वाला एंगल है जी, और दूसरा ये वाला एंगल, इन दोनों का सम हम देखेंगे तो 90 डिग्री आ रहा है। तो क्या है एक तो बी ए ए ओ बी और दूसरा क्या हो जाएगा ए ओ ई, ए ओ ई। देखो ये एक एंगल है ये, इन दोनों का सम कितना बन रहा है 90 डिग्री बन रहा, ये हमारा कंप्लीमेंट्री बन रहा, ओके। ए ओ ई ये वाला और ए ओ बी ये वाला, इन दोनों का सम क्या आ रहा है 90 आ रहा है, वो एडजेसेंट भी है, साथ साथ है, ओके।
इक्वल सप्लीमेंट्री एंगल, भाई इक्वल सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री मतलब sum of two angle is 180, भाई इक्वल भी होना चाहिए और सम भी कितना होना चाहिए, 180 होना चाहिए। भाई एक तो 90 डिग्री ये वाला है, ई ओ डी या डी ओ ई, तो हम क्या लिख सकते हैं एंगल डी ओ ई, एक तो ये है। दूसरा अगर हम देखें बी ओ ई ये वाला, ये भी 90 डिग्री का, अगर पूरा लेंगे हम इन दोनों को मिला के तो क्या बी ओ ई, ये दोनों हमारे 90 90 के हैं और सम हो जाएगा 180। ओके, और इक्वल भी 90 90 डिग्री के आ जाएंगे। अनइक्वल सप्लीमेंट्री एंगल, भाई अनइक्वल होने चाहिए पर सप्लीमेंट्री होने चाहिए। ओके, क्या आना चाहिए 180। भाई एक तो इसको ले लो, ये एक सीधी लाइन है ए ओ सी, एक सीधी लाइन है 180 के, तो इस पर कौन सा एंगल बन रहा है, एक तो ये बन रहा, क्या ए ओ डी बन रहा। भाई ये वाली लाइन देखो, ए से सी तक देखो, एक तो इसमें ये बन रहा ए ओ डी बना दो, एंगल ए ओ डी, और दूसरा क्या बन रहा भाई डी ओ सी, भाई angle D O C unequal है, ये बहुत बड़ा है 90 का, ये ऊपर से ये है और ये बहुत छोटा है, तो इन दोनों का सम तो 180 हो रहा। Okay, adjacent angle that do not form a linear pair, भाई एडजेसेंट एंगल लेकिन लीनियर पेयर फॉर्म नहीं करे, लीनियर पेयर का मतलब उनका सम 180, तो किन का सम 180 फॉर्म नहीं हो रहा भाई। अगर हम देखेंगे लीनियर पेयर तो है लेकिन 180, तो हमारा डू नॉट फॉर्म है 180, तो लीनियर पेयर एक तो A O B angle A O B and A O E, angle A O E, इनका सम 180 नहीं भाई, इनका सम तो 90 आ रहा, लेकिन क्या है एडजेसेंट एंगल है। दूसरा हमारा क्या बन रहा ई ओ डी, भाई सेकंड देखेंगे angle E O D and D O C, ठीक है, D O C, angle D O C, okay.